फ्रेंड्स, सालों साल अपने scooter scooty को चलाने के बाद भी आपको इनके बारे में तीन ऐसी बातें हैं जो कि शायद आज तक पता नहीं हो। हालांकि इन तीनों ही टॉपिक के ऊपर मैं चैनल पर मैंने पहले ही अलग अलग सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन मुझे लगा कि चलो इन तीनों ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को एक ही वीडियो में कंपाइल करके इसके बारे में आपको बता दिया जाए। तो मैं आपको इसी के बारे में बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले एक फाइनल रिमाइंडर आप सबके लिए है। अमेजॉन में जो ग्रेट इंडिया फेस्टिवल सेल चल रहा है, यहाँ पे bike, scooter, scooty के इनके बहुत सारे एसेसरीज पे, प्रोडक्ट्स पे बहुत ही ज़्यादा क्रेजी डील चल रहा है। ऐसे ही 50 यूजफुल प्रोडक्ट्स को मैंने शॉर्टलिस्ट किया है और इनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। ये अभी बहुत ही ज़्यादा सस्ते दामों में मिल रहे हैं, तो आप इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल ही मिस नहीं करें। डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए हुए लिंक पर जाके आपको जो भी यूजफुल प्रोडक्ट लगता है आपके लिए उसे जरूर से परचेस कर ले। चलिए हम लोग टॉपिक में वापस आते हैं। तो देखो, जो पहला पॉइंट है वो ये है कि क्या आपको ये पता है कि आपके पास जो भी scooter है, scooty है, वहाँ पे गियर ऑयल डालने का ज़रूरत होता है। अब आप कहोगे कि भाई scooter में तो गियर होता ही नहीं है, हम यहाँ पे गियर ऑयल क्यों डालें? मैं आपको बताना चाहूँगा कि scooter में सीवीटी यानी कि कंटिन्यूअसली वेरिएबल ट्रांसमिशन सिस्टम को दिया जाता है। यहाँ पे बेल्ट और पुली का अरेंजमेंट होता है जिससे लुब्रिकेशन का रिक्वायरमेंट होता है और ये लुब्रिकेशन जो गियर ऑयल है वही करता है। अब यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि मैक्सिमम लोग तो ऐसे होते हैं जिनके scooter के गियर ऑयल को आज तक कभी भी चेंज नहीं किया गया होगा। बहुत से लोग क्या करते हैं, कुछ मैकेनिक ऐसे होते हैं जो गियर ऑयल के जगह पे वहां पे इंजन ऑयल डाल देते हैं। ये तो बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि इंजन ऑयल का जो ग्रेड होता है वो होता है ten W thirty, ten W forty जो scooter वाला होता है, लेकिन जो गियर ऑयल का ग्रेड होता है वो होता है एट्टी डब्ल्यू नाइनटी। इन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, जिसके वजह से क्या होता है कि जो विस्कोसिटी है, जो लुब्रिकेशन है, उसमें भी फर्क पड़ता है। चलिए पहले मैं आपको बताता हूँ कि आप खुद से कैसे गियर ऑयल को चेंज कर सकते हो, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कितने किलोमीटर के बाद या कितने दिनों के बाद आपको scooter के गियर ऑयल को चेंज कर देना चाहिए।
आप फ्रेंड्स आप यहाँ पे ध्यान से देखो, आपको ऑयल और 0.12 L यानी कि 0.12 लीटर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। 0.12 L का मतलब हो गया 120 ml जो गियर ऑयल है वो हमें यहाँ पे डालना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे भी दिखा देता हूँ, आप देख लो यहाँ पे 120 ml आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो हम ये कंप्लीट यहाँ पे डालने वाले, ठीक है। अब यहाँ पर आप गौर करो कि दो आपको अलग अलग बोल्ट दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इस नीचे वाले बोल्ट को खोलना है और जो गियर ऑयल ऑलरेडी इसके अंदर में है उसे हमें बाहर निकाल लेना है। तो आप देखो कि जो गियर ऑयल है वो निकलना शुरू हो चुका है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो scooter है वो करीब 21,000 किलोमीटर चल चुका है और उसके बाद पहली बार इस scooter का जो गियर ऑयल है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि क्वालिटी किस तरह से आपको दिखा, दिखाई दे रही है यहाँ पे।
अब यहाँ पे आप देखो कि जो पूरा का पूरा गियर ऑयल है, आप देख लो किस तरह का दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, ये पूरा निकल चुका है, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये काला हो गया, विस्कोसिटी भी इसकी बिल्कुल कम दिखाई दे रही है, यानी कि ये ख़राब पूरी तरह से हो चुका था, ठीक है। चलो कोई बात नहीं। अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो नीचे का बोल्ट मैं इसे टाइट कर देता हूँ और जो ऊपर का बोल्ट है इसे खोल देता हूँ और यहीं से अभी हम लोग फिलहाल अभी जो गियर ऑयल है वो डालने वाले हैं। अब फ्रेंड चलो मैं इस गियर ऑयल को इसके अंदर में डाल देता हूँ। देखो सिंपली इसके अंदर में डालना, आप खुद से ये सब कर सकते हो, आपको मैकेनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है। और सिंपली आप इस तरह से पंप कर सकते हो धीरे धीरे करके, हल्का सा एयर लेते हुए, ठीक है, आप इसे पंप कर सकते हो तो ये इसके अंदर में चला जाएगा। और जब तक ये इसके अंदर में जा रहा तब तक मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो फ़ायदा ये मिल जाता है कि अगर आप टाइम टाइम से और सही टाइम पर जो गियर ऑयल है उसे चेंज कर दोगे तो एक तो जो scooter का ट्रांसमिशन सिस्टम है वो सही तरीके से काम करेगा, जिससे फ़ायदा ये मिल जाएगा आपको कि एक तरफ जहाँ आपका ट्रांसमिशन सिस्टम का वर्किंग बेहतर होने से आपको आपके scooter से बेहतर एक्सेलरेशन मिलेगा। जब आप अपने scooter को एक्सेलरेट करोगे तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से होगा, scooter का टॉप स्पीड है वो बढ़ जाएगा, साथ ही जो आपका इंजन है उसका परफॉर्मेंस बढ़ेगा, जिसके वजह से आपको ये फायदा मिलने वाला है कि आपको आपके scooter से बेहतर माइलेज भी मिलेगा, क्योंकि पावर लॉस जो है वो यहाँ पे कम हो जाएगा, तो पावर लॉस कम हो जाएगा तो आपको बेहतर आपके scooter से माइलेज भी मिलेगा। तो मैं इसे अच्छी तरह से इसके अंदर में पूरी तरह से डाल देता हूँ। अब आप देखो कि गियर ऑयल पूरा इसके अंदर में जा चुका है और अब मैं क्या करता हूँ कि फटाफट से जो बोल्ट है इसे टाइट कर देता हूँ।
अब अगर चेंज इंटरवल की बात की जाए तो देखो जो कंपनीज है वही ये रिकमेंड करती है कि आपको जो गियर ऑयल है इसे कम से कम 20,000 किलोमीटर तक अपने scooter को चलाने के बाद एक बार ज़रूर से चेंज कर देना चाहिए। अगर आपकी जो राइडिंग है वो बहुत कम है तो कंपनी यहाँ पे ये भी रिकमेंड करती है कि कम से कम दो सालों में एक बार गियर ऑयल को ज़रूर से चेंज कर देना चाहिए। वैसे आपके scooter का गियर ऑयल आज तक कभी चेंज हुआ है कि नहीं हुआ ये आप इस वीडियो में कॉमेंट जरूर से करें। साथ ही आपके पास कौन सा scooter है और वो कितना पुराना है ये भी आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। चलिए अब आज के इस वीडियो के हम लोग दूसरे टॉपिक के पर आते हैं। देखो आप सब ने जो हमारे scooter के पीछे का चक्का है वहाँ पे ये वाला जो पाइप है इसे लटका हुआ देखा होगा। क्या आपको ये पता है कि भाई इस पाइप को क्यों दिया जाता है? अगर नहीं पता तो चलिए मैं आपको ये डिटेल में बता देता हूँ।
अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख लो कि टाइम बचाने के लिए मैंने हुड को पहले से यहाँ पे ऊपर कर दिया। अब यहाँ पे हम लोग को करना बेसिकली ये है कि आप यहाँ पे देख रहे हो एयर फिल्टर का जो कंपार्टमेंट है, यहाँ पे जो छः स्क्रू है आप यहाँ पे देख लो, एक दो यहाँ पे हो गया, ठीक है, तीन यहाँ पे हो गया, नीचे यहाँ पे आप ऊपर से देख लोगे तो यहाँ पे एक चौथा स्क्रू है और नीचे में यहाँ पे दो स्क्रू है, ठीक है। तो इन छः को खोलना मैं फटाफट से क्या करता हूँ, बिना टाइम गवाए इन्हें खोल लेता हूँ। और अभी तक अपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे।
फ्रेंड्स सारे छह स्क्रूज मैंने यहाँ पे खोल दिए हैं। अब मैं यहाँ करता हूँ, इसे बाहर निकाल लेता हूँ। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं इसे इसलिए मैंने खोला है क्योंकि जिस पाइप की हम लोग यहाँ पे, ये जो पाइप है इसकी जो हम लोग बात कर रहे हैं, बेसिकली ये हमारा जो scooter है इसका जो एयर फिल्टर एलिमेंट है, एयर फिल्टर जो कंपार्टमेंट है, इसके साथ ही जुड़ा हुआ है, इसलिए मैंने इसे खोला है। वैसे यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर आप जो स्पेस देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पर आपको ये जो स्पेस दिखाई दे रहा है और बेसिकली यहाँ पर आप देख लो होल जैसा इस तरह से दिया हुआ, होल जैसा दिया हुआ यहाँ पे। तो होता ये है कि चूंकि आपको पता ही होगा, मैंने कई वीडियोस में आपको बताया कि भाई इंजन के अंदर में सिर्फ पेट्रोल नहीं जाता, उसके साथ हवा भी जाता है। और एयर फिल्टर क्या करता है, उस हवा को क्लीन करता है। चूंकि ये यहाँ पे कुछ इस तरह से लगा हुआ होता है तो हवा कुछ यहाँ से अंदर में चला जाता है, ठीक है, इसके अंदर से जाता है। और उसके बाद मैं इसे निकाल के दिखाता हूँ, इस वाले एरिया में पहुंच जाता है। एयर फिल्टर क्या करता है, उसे क्लीन करता है, फिल्टर करता है, अगर हवा में कोई भी गंदगी वगैरह है उसे क्लीन करता है। और फिर मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। उसके बाद आप देख लो यहाँ पे क्या होता है, ठीक है। उसके बाद वही हवा जो है वो अंदर इस एरिया में चला जाता है। अब मैं आपको यहाँ पे साइड में इस तरफ से दिखाना चाहूंगा। अब फिल्टर से होते हुए जो हवा एयर इंटेक मैनिफोल्ड यहाँ पे गया है, मैं आपको यहाँ पे अलग से दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यही हवा क्या होता है, फर्दर आप देख लो कि ये वाला जो हमारा लाइन है, ठीक है, इस लाइन से होते ये आप यहाँ पे कार्बोरेटर देख रहे हो, इस कार्बोरेटर में चला जाता है। यहाँ पे हवा और पेट्रोल मिक्स हो जाता है और फर्दर ये क्या होता है, मिक्सचर आगे जाके आप जो यहाँ पे इंजन देख रहे हो इस इंजन में चला जाता है। तो ये तो बेसिकली होता है कि एयर फिल्टर जो एयर को क्लीन करता है उसका पाथ हो गया। अब यहाँ पे ये जरूरी होता है कि जो एयर फिल्टर एलिमेंट है वो जो है वो ड्राई रहे, वो सूखा रहे। यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी ऑयल, कोई भी वाटर या फिर पेट्रोल ही क्यों ना हो यहाँ पे नहीं आए। लेकिन चूंकि आप यहाँ पे पाथ मैंने आपको दिखा दिया कि ये वाला जो पोर्शन है तो चांसेस होता है कि भाई पेट्रोल जो है वो रिवर्स में यहाँ पे आप देख लो पाथ बना हुआ है तो आने का चांस होता है, ठीक है, इस वाले होल में। इसके अलावा मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि पर्टिकुलरली आप ये वाला जो पाइप है वो भी देख लो, ठीक है, ये वाला जो पाइप देख रहे हो मैं आपको दिखाता हूँ अच्छा से, ये वाला जो आप पाइप देख रहे हो इसका भी होल जो है वो यहाँ पर आप देख लो, ठीक है, यहाँ पे इसका भी होल को दिया गया है। अब होता क्या है, और खास करके अगर आप ये कंपार्टमेंट को भी देख लो तो यहाँ पर किसी भी तरह का क्रैक हो, ये लूज हो, तो यहाँ से भी बाहर से वाटर जो है वो भी आ सकता है इस पोजीशन में, ठीक है। तो ये कंपार्टमेंट बिना किसी लिक्विड के रहे, बिना यहाँ पे किसी भी तरह का फ्लूइड नहीं रहे, चाहे पेट्रोल हो, चाहे ऑयल हो, चाहे वाटर हो, कुछ भी नहीं रहे, इसके लिए ही हमारा जो scooter है वहां पे ये जो आप पाइप देखते हो इस पाइप को दिया जाता है। अब ये कैसे होता है आप वो भी समझ लो। आपको यहाँ पे देख लो, ठीक है, यहाँ पे आपको एक होल सा दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये होल दिखाई दे रहा है और ये होल जो है वो फर्दर नीचे गया, मैं आपको नीचे से दिखाता हूँ एक बार अच्छी तरीके से, ठीक है। तो यहाँ देखो आप, यही जो होल है वही वाला होल जो है वो यहाँ से आया हुआ है और इस पाइप के साथ ज्वाइंट है, ठीक है, इसमें मिला हुआ है। तो बेसिकली होता क्या है कि जो भी लिक्विड हो, कोई भी वाटर हो, ऑयल हो, पेट्रोल हो, कुछ भी हो, अगर यहाँ पे आ गया इस कंपार्टमेंट तो आप देखो ढलान सा बना हुआ है, तो वहाँ पे ये क्या होता है, क्योंकि ये बॉक्स बंद होता है तो इस जो हमारा होल है छोटा सा, इस छेद से जो वो लिक्विड वगैरह है वो यहाँ से होते हुए अंदर से आप देख लो कि यहाँ पे आ जाता है, ठीक है, इस पोर्शन में आ जाता है। मैं आपको ये प्रैक्टिकली चेक करके भी बता देता हूँ। अब यहाँ पे आप देख लो कि जो बॉटल का कैप है, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी है, वाटर लिया हुआ है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। Let's see कितना पानी उसके अंदर में जाता है।
ओके, मैंने यहाँ पे डाल दिया इस तरह से पानी को, ठीक है। ये देखो उसका पाथ जो है वहीं पे बना हुआ है, हालांकि ये पूरी तरह से बंद रहता है। अब बंद रहने से क्या होगा कि जितना भी अगर लिक्विड वगैरह आया है वो सब वहीं पे जाएगा, ठीक है, इस पाथ से होते हुए वहीं पे जाएगा। मैं थोड़ा और डाल के देख लेता हूँ। ये देखो मैंने थोड़ा सा और पानी डाल दिया यहाँ पे। आप एक बार नीचे से दिखा दो एक बार कि नीचे से इस वाले पोर्शन में जो है होल से पानी वहाँ पे भी आ गया होगा। फ्रेंड्स अब आप यहाँ पे देख लो कि जो ट्यूब है, ये जो पाइप है, इसके अंदर में अच्छा खासा जो अमाउंट में जो पानी है वो आ चुका जो कि मैंने डाला था। एक बार मैं क्या करता हूँ कि इस पाइप को बाहर निकाल लेता हूँ, यहाँ से आराम से बाहर निकल जाएगा। और उसके बाद मैं आपको ये शो भी कर दूंगा कि जो पानी मैंने डाला था वो उस होल से इसके अंदर में आ गया है। ये देखो ये जो हमारा पाइप है ये अब बाहर निकलने वाला है, ठीक है, ये बाहर आ चुका है, ठीक है। आप यहाँ पर देख लो, ये आपको दिखाई दे रहा है। और मैं इसे बाहर निकाल के दिखा देता हूँ। ये देखो जो मैंने पानी डाला था और जो गंदगी वगैरह था वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा साफ साफ। ये इसके अंदर से निकला है। तो सेम इसी काम करने के लिए और कोई भी लिक्विड जो हमारा एयर फिल्टर कंपार्टमेंट है उससे दूर करने के लिए ही ये जो हमारा ट्यूब है, ये जो पाइप है, इसे दिया जाता है।
बहुत सारे लोगों के मन में यहाँ पे ये डाउट आएगा कि जो पाइप है उसका जो मुंह है वो क्लोज क्यों है, वो खुला हुआ क्यों नहीं है। तो बेसिकली दो मेजर रीज़न है। पहली बात तो ये कि कहीं ना कहीं ये आपको अलर्ट कर रहा है, अगर यहाँ पे किसी भी तरह का लिक्विड आपको दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब आपको मालूम चल जाएगा कि भाई आपका जो एयर फिल्टर कंपार्टमेंट है scooter का, वहाँ पे कोई ना कोई मेजर इशू है जिसकी वजह से ये हो रहा। तो एक तो आपको ये वार्न करता है और दूसरी बात ये भी है कि अगर फ्यूल वगैरह हीटेड पार्ट जो है व्हील के आसपास वहाँ पर चला जाएगा तो वो भी डेंजरस क्रिएट कर सकता है। इस वजह से भी इसे क्लोज करके दिया जाता है, जस्ट आपको वार्न करने के लिए कि भाई एयर फिल्टर कंपार्टमेंट को आप जरूर से एक बार चेक कर लो। वीडियो अगर आपको अभी तक अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे, क्योंकि इस तरह के bike और scooter के वीडियोस मैं अक्सर रेगुलर बेसिस पे अपने चैनल पे अपलोड करते रहता हूं। चलिए अब हम लोग फाइनली आते हैं आज के तीसरे टॉपिक के ऊपर में। आप सब ने गौर किया होगा कि बहुत सारे scooter में जो रेयर ब्रेक लीवर होता है, जो पीछे का ब्रेक लीवर होता है, वहां पर आपको एक छोटा सा जो लीवर, जो नॉब है वो दिखाई देता होगा। अब इसे क्यों दिया जाता है ये मैं आपको वो बता देता हूँ।
फ्रेंड्स मोस्टली आपको activa का जो रेयर ब्रेक लीवर है उसके जस्ट बगल में आपने गौर किया होगा कि ये जो एक्स्ट्रा लीवर आप देख रहे हो, इस तरह का लीवर आपने जरूर से देखा होगा। और इस लीवर के हेल्प से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको हैंड ब्रेक लगाना है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो रेयर ब्रेक लीवर है उसे अच्छी तरह से दबा देना है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप उसे हल्का सा दबा के यूज करोगे तो ये काम नहीं करने वाला। तो बिल्कुल अच्छी तरह से आप यहाँ पे इसे प्रेस कर दें एंड जस्ट सिंपली क्या करना है कि इससे यहाँ पे ऊपर कर देना है। ओके, तो ऊपर करने के बाद आप इस तरह से इसे छोड़ दोगे और आप देखोगे कि लॉक लग चुका है। मैं आपको दिखा भी देता हूं, पीछे का आप देख लो यहाँ पे कि जो पीछे का जो व्हील है, ठीक है, ये जो चक्का है वो आप, आप देखोगे कि ये नहीं घूम रहा, ये पूरी तरह से जाम हो गया है और इस तरह से हैंड ब्रेक लग गया है।
फ्रेंड्स, इस हैंड ब्रेक को अनलॉक करने के लिए सिंपली क्या करना है कि ये जो आप लीवर देख रहे हो, मैं अभी इसे दबाने वाला हूँ, आप यहाँ पे इस पे गौर कीजिएगा, ठीक है। तो जैसे मैं इसे दबाऊंगा यहाँ पे, आप देखो ये नीचे चला गया, यानी कि ये अनलॉक हो गया। और मैं आपको पीछे व्हील में भी दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो कि अनलॉक करने के बाद क्या है कि आप जो व्हील है वो आसानी से आप देख रहे हो यहाँ पे रोटेट कर रहा है, ये अनलॉक हो गया है।
फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में ये जो तीन जानकारियां मैंने आपके साथ शेयर की ये आपको पसंद आई होगी, ये आपके काम की होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.